नमस्कार दोस्तों आज आपका फिर से स्वागत है हमारी इस यूटूब चनल दा वेट तो आई एस में फ्रेंस जैसा कि आप जानते हैं कि यह एंसी आटी का हिस्टी का हमारा स्रीख चल रहा है उसमें 6th क्लास का आज हमारा 11th चेप्टर चल रहा है जिसका हेडिंग है बिल् पहले questions पूछे जाते थे उसका जो nature होता था पहले political question बहुत पुछ जाते थे है history में उससे questions बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है और ये chapter भारत में जो culture development हुआ है जो cultural development हुआ है उस पे बेस्ट है इसे लिए chapter बहुत ही important है friends आप जानते हैं कि कोई भी exam हो उस exam में कोई भी part हो तो उसमें अगर आपको 100% सफलता प्राप करनी है तो NCIT पढ़ना actual clarity होता है यह होता है जो फंडा जो fundamental चीज है जैसे building है उसका जो foundation जितना strong होता है उतना ही लंबा building बनता है उतना ही strong building बनता है इसे लिए ये NCIT पढ़ने के बाद आपका foundation बहुत है strong होगा आप PT मेंस interview कोई भी stage हो उसको आप crack कर लेंगे अब सबार उड़ता है कि आप NCIT मेरे साथ ही क्यों पर है क्योंकि मेरा मानना है कि जो study होता है उसके चार stage होते हैं सबसे पहला जो है वह reading होता है then thinking होता है then interlinkage होता है and then expression होता है friends यह expression भी दो level का होता है एक written form में होता है एक oral form में होता है written form basically जो आपका PT है और जो means है यह written form है जो interview है आपका oral form है अगर आप मेरे साथ study करेंगे NCIT को तो आपको इसमें बहुत ज़्यादा number कैसे आया उसको तरीका में बताऊंगा बहुत ज़्यादा number ले आएंगे आप और proper IS बनेंगे friends साथ ही साथ मैं मैं आपको help करूंगा कि किसी भी point को लेकर के multi-dimensional way में कैसे सोचते हैं क्योंकि जब तक multi-dimensional way में आप नहीं सोचेंगे PT में और interview को crack करना थोड़ा सा कठिन हो जाता है साथ ही साथ targeted way में study कैसे किया जाए इसमें भी मैं आपको help करूंगा क्योंकि जब तक आप targeted way में study नहीं करेंगे तब तक एक time frame में आप सफल नहीं हो पाएंगे within time frame अगर सफल होना है तो आपको targeted way में study करना बहुत जोड़ी है इसि targeted way के तहद जो इस chapter को पढ़ने से पहले हमारा 3 target बहुत ही clear है जब target आपका clear हो जाता है तब जब आप उस chapter को पढ़ते हो तब आपका बहुत जादा concentration बनता है आपका बहुत जादा attention बनता है बहुत जादा focus हो जाते हो आप इसमें जो पहला टारगेट है हमारा key words related है ये chapter में दिया हुआ है keyword अस्तूपा word दिया हुआ है अस्तूप क्या होता है क्यों बनाय जाता था इसके concept को समझेंगे temple, temple का क्या relevance था क्यों बनाय जा रहा था ये देखेंगे then painting के बारे में जानेंगे इपिक क्या होता है, चार इपिक की बात इसमें क्या गिया है, उसको हम देखेंगे, एस्टोरी क्या होता है, एस्टोरी कैसे जन्मानस में बहुत सारे कहानियां होता है, उस कहानी को कैसे कंपाइल किया गिया जातक में, यह देखेंगे, देन पुराना क्या होता है, मतलब को इन सारे theme को समझेंगे जो हमारा दूसरा target है वो questions होता है हर chapter के पीछे questions होता है अगर आप questions को पहले ही पर लेते हैं तो आप बहुत ज़्यादा clan हो जाते हैं इतना तो minimum आपके पास target आही जाता है कि at least हमें इन सारे सवालों को solve करना है इसलिए इन सारे सवालों को solve करने के लिए आप पढ़ते वक्त बहुत ज़्यादा concentrated रहे हैं जो पहला question है वह कहता है कि आप इसको match करें match the following अस्तूप को किसे करना है left side नाम दिया हुआ है और right side इसके बारे में बताया गिया है इन सब को match करना है हम दो last miss को match करके देखेंगे भी fill in the blanks है fill in the blanks में क्या है dash was a great astronomer as stories about gods and goddesses found in the dash and the dash is the recognized as the author of Sanskrit Ramayana फिर बोलता है dash and dash are the two Tamil epics यह सारे सवाल का जावा हम दूनेंगे उसके वाज़े हमारा third target है subheadings related है यह वास्तम में जे चेप्टर है हमारा उसको कई subheadings में बाट करके हमको इसको पढ़ना है तो यह अगर subheadings बहुत ही जादा आपको पहले ही clear हो जाता है तो आप imagine कर लेते हो आपके पास एक picture बनाना बड़ा ही आसान हो जाता है कि इस चेप्टर में हमको क्या क्या पढ़ना है पहला जब आप इस chapter को कई बार पर लेते हो और फिर आपको revision करने का मन होता है बाद में तो इस सिफ यह subheadings को पर करके आप recall कर सकते हो कि इसमें क्या-क्या है और recall करने के process के दौरा आप बहुत ही अच्छी तरह से revision कर सकते हो इसलिए subheadings के बारे में जानना बहुत जोड़ी है तो यह हमारा target है third पहला है इसमें the iron pillar then है building in brick and stone मतलब पत्थर और जो इट से जो building बनते है उनकी कहानी है how where astupas and temples built जो temple और astupas बनते थे वो कैसे बनते थे फिर painting के कहानी है इस fourth वाले subheading में इन सारी चीज़ों किसमें बताया गया है and the recording and preserving old stories जो पुरानी कहानिया है उसको किस तरह से record किया जाता था उसको preserve किया जाता था यह सारी बात इस subheading में है stories told by ordinary people जो सामान लोग है वो जो कहानिया बताते हैं वो stories में है writing about the science science के बारे में उस field में science के field में जो लिखा गया है इस subheading में बताया गया है and the elsewhere is very important at that particular time world के दूसरे space में दूसरे जगह में क्या हो रहा था उनके बारे में इसमें बताया गया so it's a very interesting topic here let's start सबसे पहले है the iron pillar यह कहता है कि आपका जो देली जो देश की राजगानी यह वहाँ पे एक जगह है महरौली वहाँ पे यह iron pillar है यह एक बहुत ही best example है आपके कुसलता का आपका जो क्राप्स परसन थे हमारे भारत में पुराने समय में उनकी जो कुसलता है उनका best example है काता है यह जो iron pillar है इनका अगर height की बात करें तो 7.2 meter का है और इसका अगर weight की बात करें तो लगभ़त 3 ton का वजनी है और इसको आज से 1500 साल पहले इसको यह iron pillar को जो है किया गया यहाँ पे अस्थापित किया गया था यह बात बहुत important है साथ साथ यह बोलता है कि यह जो iron pillar है यह किनके द्वारा बनवाया गया था तो इसका एक clue हमको मिलता है क्योंकि इस iron pillar पे एक inscription से लिखा हुआ है और इस inscription में चंदर नाम के एक राजा का चर्चा है वास्ता में यह चंदर गुप्त दूती है जो कि समंदर गुप्त के बेटा है उनके उनका यह माना जाता है कि उनके द्वारा यह पीलर जो है iron का स्थापित किया गया था सबसे आस्था जनक वात यह है कि 1500 साल होने के बावजूद भी यह आज तक इसमें कोई जंग नहीं लगा है यह रस्टेट नहीं हुआ है इससे देखे कि जो मेटरलर्जी है जो धातू विज्ञान है भारत का कितना डवलप था उस समय में आज से 1500 साल पहले प्रेंट्स अगर हम आगे बात करें तो मेटरलर्जी के ही बात करते हैं के आधार पे देखें तो जो हरपन सिवलाइशन्स भारत में रहा है वहां का जो क्रांट्स में थे वह बहुत ज्यादा कुसल थे खास करके कॉपर मेटरलर्जी में इसके बारे में हम बहुत कुछ जाने हैं देखें हैं इससे पहला जो सबसे पहला जो दो-तीन चेप्टर है उसमें हमने ये सब देखा था कि किस तरह से महां पे copper को लेकर के metallurgy होता था वो ये भी जानते थे कि bronze कैसे बनाया जाता है जब copper में tin को mix कर दिया जाता था तो bronze बनाया जाता था ये bronze जो होता था copper से कुछ ज़ादा hard होता था इसलिए उस जबाने में ये जो bronze बड़े पेमाने पे बनाया जाते थे इसलिए उस समय को bronze age कहा गया अर्थात जो हमारा industrial civilization या हरपा civilization को period है वो bronze age की period के अंतरगत आता था bronze age के बाद iron age आया और इंडिया ने बहुत ही high quality के iron जो है उसको produce किया जैसे forged iron हुआ, wrought iron हो गया, cast iron जिसको हिंदी में खोटा लोहा बोलते हैं पीटवा लोहा बोलते हैं या धलवा लोहा बोलते हैं इसका मतलब यह है कि जो metallurgical science है भारत में बहुत ज्यादा डवलब था पूराने जवाने से ही मतलब 5000 साल पहले तो हम बात कर रहे हैं हर अपन civilisation का उस समय से हमारा metallurgical जो एरिया था बहुत ही डवलब था आगे अगर हम देखें तो अब बात आता है third जो हमारा sub heading है building in brick and stone मतलब पत्थर और inch से जो बने इमारते हैं उसकी कहानी बोलता है skills of our crafts persons are so apparent in the building that was survived that have survived such as astupas करता है कि जो हमारे crafts persons के जो skills है जो कुसलता है वो हमें दिखता है building के field में ही जिसका सबसे best example astupa है अब बात करता है astupa का astupa क्या होता है इसका एक जो mini होता है वो होता है mound या tila होता है उसमें बहुत सारे प्रकार के astupa बनाया जाते थे जैसी गोलाकार बला होता था बहुत लंबा होता था बहुत बढ़ा होता था चोटा छोटा भी astupa बनाए जाते थे ये सारे variations उते लेकिन उन सारे में common features था वो क्या था उन सारे common features की बात करते हैं उसमें ये common features मिलते ही मिलते थे सबसे पहले बोलता है कि generally there is a small box placed in the center or heart of the astupa ये picture आप भ्यान से देखिएगा ये एक astupa है ये पटना में बनाया गया है उसका हमने picture लिया है तो इसको समझने में बहुत आसान होगा इसी रीज़ पिक्चर को लिया है ये बना जो पार्ट है ये बोलता है कि एकदम बिल्कुर center है अस्तूपा के बहुत ही center है इसमें एक small box है ये box जो है यहाँ पे इस box को अस्थापित किया गया सबसे पहले ये box रखा गया उसके बाद क्या किया पहले ये देख लेते हैं इस box में एक क्या क्या था ये जो box था इसमें जो गौतम बुद्ध थे उनके या उनके जो followers थे उनके दात उनके बोन हड़ी या उनके जो राख होते थे उनको इसमें रखा जाता था साथे साथ वो जो समान यूज करते थे उनको भी इसमें रखा जाता था या जो precious stone होते थे या जो coin होते थे उनको इस box में रखा जाता था और बाद में इस box के उपर मिट्टी से ढख दिया जाता था यहीं बहुता है यह जो box होता था इसको बोलते थे relics casket इसको जो दूसरा नाम हिंदी में दिया जाता है उसको बोलते है धातू मंजूसा काता है यह रखने के बाद इसके उपर जो है मिट्टी या अर्थ से कभर कर दिया जाता था बाद में इसके उपर layer of mud brick या backed brick या तो इट कच्चा हीटा या पका हुआ इटा से एक इसके उपर एक और layer बना दिया जाता था यह जो है एक dome एक टिला नुमा structure बन जाता था और इसको कभी कभी कभर कर दिया जाता था किसी से तो जो stone का slabs होता था जो बड़ा बड़ा पत्थर होता था उससे इसको उपर से ढग दिया जाता था यह जो है उपर से ढग दिया जाता था इस अस्तूप के चारो भगल इस तरह से घूमने के लिए जो जो एस बनाया जाता था इसको बोलते हैं प्रदक्षिना पत प्रदक्षिना पत क्या होता है तो वह एस्टूप के चारो बगल जो घूमने वाला एडिया होता था वह प्रदक्षिना पत कहलाता था अब यह जो प्रदक्षिना पत है इसके चारो पगल लोग अराम से घुमें और गीरे नहीं इस तरह से रेलिंग बनाया दिया जाता था इसको जंदला बोलते हैं कि ताकि लोग गीरे नहीं तो यह जो रेलिंग है यह बना दिया जाते थे साथ ही साथ इसमें जो प्रवेश करता था लोग इसके लिए गेटवे बना दिया जाता था गेटवे हाना तो यह दो चीज हो गया प्रदक्षिना पत हो गया रेलिंग हो गया और गेटवे हो गया यहां तक कि लिए हो गया अब कहता है इस प्रदक्षिना पत में जो लोग भ गलत है, statement तो गलत हो गया, वो statement सही है, गलत है, यह आपको पूछेगा, तो आप गलत मत कीजिएगा, वो जो परदचिना पत में लोग घूमते थे, वो clockwise में घूमते थे, direction, ठीक है, इतना याद रिखेगा, जो बोथ railings होता था, और जो gateway होता था, उनको बहुत ही अच्छी तरह से सजाया जाता था मुर्दियों के द्वारा, अर्थात यह जो railings है, यह वला railings है, यह वला railings है, और यह जो gate है, इनको बहुत ही अच्छी तरह से sculpture के द्वारा सजाया जाता था, यही बात इसमें कहा गया है, आगे बात करता है, कहता है कि आप अमरावती को याद है आपको पेज नमर 7 जिसे पहले बाले चेप्रटर भाम पर चुके हैं अमरावती को याद कीजी तो हम आपको दिखाते हैं कि अमरावती कहा है यह जो जगह है ना यह अमरावती है है ना तो कहता है कि इस वाज प्लेश फिर मैगनिफिसेंट अस्तूपा वनस एग्जिस्टिट मतब एक बहुत बड़ा उत्क्रिष्ट भग अस्तूपा का निर्मान यहां किया गया था पहली यह एग्जिस्टिट था अभी यहां पर अबसेश बचा हुआ इस अस्तूपा का काता है मेनी ऑप अप अच्छी तरह से कार्व किया था उकेरा गया था सजाने के लिए यह लगवग दो हजार साल पहले यहां पर यह सारे चीज़ किये गये थे बनाये गये थे काता है इसी अमरावती से यह जो पिक्चर देख रहा है इसी बारे में बोलता है a sculpture from the अमरावती a sculpture का मतलब होता है मूर्ती पत्थर की मूर्ती अमरावती से प्राप हुआ है look at the picture and describe what you see यह पिक्चर को देखिए और बताइए कि आप इसको देख करके क्या समझ बाए है यह तो इस पर काम कीजिएगा आगे बात करते हैं इस अमरावती समझ गए कहा है आगे बात करते हैं करता है the great astupa at Saatchi यह बहुत important है Saatchi कहां है यह देख लीजिए यह बहुत पार्ट जो है Saatchi है मतलब यह जो नर्मदा रिवर है नर्मदा रिवर के ऊपर में यह Saatchi है अब Saatchi में जो वहाँ पे अस्तूबा बना था उनके बारे में बात करते हैं Saatchi है कहां तो आज का जो मद परदेश है यहां located है अस्तूबा को बनाने में कोई कुछ साल नहीं लगा कई सो साल लगे कहता है कि इसमें जो पहला प्रियास हुआ बनाने का तो उसमें जो ब्रिक बनाया गया क्वाइर ब्रिक मौंट ये जो इता का जो तिला ये जब बना था यह वास्तव में असोब के समय बना था बाद में इसमें जो रेइलिंड्स और जो गैटवे है ये सब इसमे जो उसमे जो जो रा गया लेटर रूलर में इसको जो रा थी यह याद रिखिएगा कि रेलिंस और गेटवे को बनाने वाले जो लोग थे उसका जो समय था वो लेटर रूलर के स्काल में था और यह जो अस्तूप बना था और इस अस्तूप के उपर जो ब्रिक मौन मत्तब जो इट को बेठा करके जो यह टीला बनाया गया था इस का धा ग्रेट जो चंदगुप्त Mour के बेटा थे अपोता थे उसके समय में यह बना था याद रिखेगा इसको आगे अगर हम बात करें तो याद रिखेगा यह क्या है यह गेट है यह पूरा इसको देखिए बहुत बढ़ा गेट है यह और यह जो है यह रेलिंस है मतलँ जंगला चारोवल से घिरने वाला लोग गिरे नहीं और यह एस्टूपा का जो मेन इस्ट्रक्चर है वह वाला पार्ट है ठीक है आगे बढ़ते हैं काता है अधर बिल्डिंग्स वेर वोलोड आउट अधर अधर बिल्डिंग्स क्या थे उस समय में तो काता है कि पूरे पूरे पार को खोद करकी जो केवस बना दिया जाता था यह भी उस समय बहुत बाड़ी पैमानी पर बनाया गया साहमःबदिज्वेर एलेबरेटे डेकॉरेटेड इस तरह के जो केवस थे जो गूफा थी उसको बहुत इğ sofort की तरह से डेकॉरेट किया गया Sculpture मतलब मूर्थी के द्वारा और Paint के द्वारा ये बाद आगे हम Paint से कैसे decorate किया गया है वह हम देखेंगे काता है इसी समय बहुत सारे हिंदू टेंपल बने जो कि earliest temple था मतलब बहुत सारे earliest temple जो बने हैं इसी समय बने हैं काता है जो देवी देवता थे जैसे विष्णु हो गया है शीव हो गया है दुलगा हो गया है उनका जो वर्श्रिप किया जाता था इस यहां पे ही किया जाता था इसी के लिए मंदिर बनाया गया था इसी मंदिर में इनका पूझा पार्ट करने के लिए ये सारे चीज़ बन आपना वर्शिप करते थे डैटी का अपनी भगवान का यहां पर पूजा करते थे तो इसको पिक्चर को देख लिए आपने आगे बात करता है कहता है कि यह जो गर्वग्री है इसको मार्क करने के लिए कि हाँ भया यह बहुत ही सेक्रेट प्लेस है इसके उपर में सिखर या टावर बना दिया जाता था इसका एक एक एक्जामपल भीतरगों में हमको प्राप्त हुआ है भीतरगों आज का यूपी में है तो इसको याद रखिएगा तो यह जो गर्वग्री की बात हमने इससे पहले किया था तो यह गर्वग्री है इसका यह च्छत है यह बहुत ही पवित्र जगह है इसको मार्क क नियुक्ति लिए उसके ऊपर में ये टावर बना दिया जाता था ये टावर ये इसको शीखर भी कहा जाता था उसके वाइज बोलता है कि चुक्ते टावर बनाना बहुत एक केरफुल काम हुथा। इसलिस को बहुत ही अच्छी तरह से प्लानिंग करके ही बनाया जाता था एक और टमलोजी यूच किया गया है मंदब के बारे में यह मंदब कहता है कि यह जो आपको एडिया दिख रहा है यह पूरा मंदब बला एडिया है इसको मंदब होड़ा जाता है यहाँ पे लोग assembled होते थे यहाँ पे लोग भजन किर्टन करते थे निरित होता था तो यह मैंने आपको कई terminology बताया एक तो गल्वग्रिय क्या होता है उसके बाद यह जो tower है यह क्या होता है मंडब क्या होता है यह तीन चीज़ इसमें बात किया गया है यह तीन चीज़ के बारे हमने चर्चा किया आपसे यह picture दिया हुआ है भीतर गौँ में जो मंदिर मिला है उसके बारे में यह उत्तर प्रदेश में है यहाँ पे आज से 500 साल पहले मंदिर बनाया गया और यह पके हुए इट का मंदिर बना हुआ है में और इस्टोन पत्थर और पके हुए इट का यहाँ पे मंदिर बना हुआ है यह बात ध्यान रखेगा यह picture चुकी यहाँ दिया हुआ है तो यह question पूछा जा सकता है आगे अगर हम बात करें कहता है कि देखिए आप picture देखिए और इस map देखिए और map में महाबली पूरम और एहोल जो है उसको देखिए तो याद रिखेगा ये जो part है ये महाबली पूरम है ये जो site है ये महाबली पूरम है आपको मैंने इसे पहले वाले chapter में ज़स्ट पीछे वाले chapter में हम पलवा और चालुक्या की बात किया था तो ये जो पलव है उसका एक important port था महावलीपूरम और इसका जो राजधानी था वो क्या था तो काची पूरम था तो ये दो चीजा देखेगा जब हम एहोल की बात करते हैं तो ये जो चालुक के थे इनकी राजधानी यहीं एहोल था तो ये तीन साइट मैंने आपको बताए यहाँ पर कहता है सिर्फ महावलीपूरम और एहोल के बारे में इसको देखिए मैंक में कहता है यहाँ पर सम अब दा फाइनेस्ट स्टोन टेंपल जो है बिल्ड किया गया और अब बात करता है महावलीपूरम के बारे में कि महावलीपूरम में मोनोलिथ टेंपल बनाये गया मोनोलिथ का क्या मतलब होता है यह जो टेंपल आपको दीख रहा है इस मंदिर को बनाने से पहले यह पूरा एक पहार था यह भी एक पहार था, यह भी एक पहार, मतलब यहाँ पे चार पहार थे, इस चार पहार को काट करके मंदिर बनाया गया, मतलब यह जो आज मंदिर दिख रहा है, यह मंदिर पूरे के पूरे एक पहार को, एक पहार को काट करके, तरास करके बनाया गया है, मतलब इसमें अलग अलग जगह से ला करके पत्थर को एक मतब सगा करके पत्थर को संजो करके पत्थर को एरेंज करके नहीं बनाया गया है पूरे एक पहार को कार करके ये मंदिर बनाया गया है इसी को बोलते हैं एकास्मिक मंदिर या मोनोलेथिक टेंपल बोलते हैं इसको समझे का ये क्या कहत कि आप किसी एंट से मंदीर बनाते हैं तो आप नीचे से ऊपर धिले-धिले ऐरेंज करके जाते हैं कहता है जब पथर पहार को कार्ट करके मंदीर बनाएंगे तो आपको ऊपर से नीची आना पड़ेगा अब समझेए कितना tough काम होगा कितना ज़्यादा mind map का काम करना होता होगा कितना ज़्यादा imagination बहुती clear बनाता होगा जो leader होता होगा उसके साथ जितने भी और लोग काम करते होंगे उन सब को picture clear होता होगा यह कैसे सारा चीज बनाना है यही बात इस पूरे प्रग्राफ में कहा लिया है आगे अगे अगे हम बात करें तो यह कहता है इस picture में जैना monastery मतलब जैन मठ है यह उरिसा में है यह कहता है two-story building है इसको भी पूरे के पूरे जो surface है rock surface है इसको card करके बनाया है मतलब पूरे पहार कोड की card करके यह two-story मत बनाया गया जैना समझे कितना मेहनत का काम है कितना ज़्यादा कुसलता काम है कितना ज़्यादा skill का काम है मतलब skill knowledge and attitude याद रिखेगा skill उसके बाद आपका knowledge है उसके बाद attitude है यह तीन चीज़ बहुत ही positive attitude होगा इसलिए इतने बड़े पहार को काट करके भी तरास करके मत बनाने के बारे में सोच सकता था knowledge होगा कि कैसे बनाना है और a skill होगा कि कैसे बहुत अच्छी तरसे बनाया जा सकता है इन तीनों के combination होगा तभी इतना बड़ा बड़ा अद्भूत और अकल्पनिय काम मानव मतभारती है जो क्रांप्स पर्सन है उनके दोबरा ये सारे चीज़ किये गए होगे यही बाद इसमें कहा गया है अगे बात करते हैं एक और picture दिया हुआ है दुरगा टेमपल अभी हमने बात किया था ये एहोल किसका राजानी है तो चालुक्या का है यहाँ पे दुरगा टेमपल आज से 1400 साल पहले बनाये गया है कई बार ऑप्सम से पुछा जा सकता है निमन में से किस जगा पे दुरगा टेमपल प्राप्त हुआ है तो उसका आंसर होगा वो एहोल होगा इसको इध्यान से याद दिखेगा के लिए आगे अगर हम बात करें कहता है यह सब हीडिंग है कहता है कई स्टेज में बनाये जाता था भाया कहता है सबसे पहले जो राजा होते थे जो रानी होते थे होट करते थे कि बनाना है क्योंकि यह बहुत ही एक्सपैंसिम काम सबसे पहला होता है जो गूड क्वाइन टी के स्टों खोजा जाता थी फिर उसको उखारा जाता थी पिर ऊसको ट्रांसपोर्ट करके लाय जाता था ऐसे जगह पे जहां की अच्छी तरह से चूज करके उस जगह पे जहां की मंदिर बनाना है उस जगह पे लाए जाता था काता है here these rough blocks of stone जो वहाँ पे लाया गिया है rough जो blocks है stone का उसको बहुत ही अच्छी तरह से सेट किया जाता था उसको कार्ड किया जाता था और फिर उसको पीलर्स बनाया जाता था पैनल्स ओफ वाल्स बनाया जाते थे फ्लोर नीचे का स्थर फ्लोर बनाया जाता था और छट बनाया जाता था ये सारे चीज जो है कार्म करके बनाय जाता था और उसको फिर अच्छी तरह से precisely बहुत ही बारिकी से उस सबको arrange करके right position रहें फिर एक मंदिर का save दिया जाता था यही बात यहाँ पे कहा गया है कि लिए आगे गर हम देखें कहता है कि ये जो king and queens थे वास्ते में बहुत सारे पाइसा यहाँ खर्चा करते थे क्रांक्स पर्सन जो थे उनको पाइसा देते थे अपना जो treasury था अपना जो खाजाना था उससे पाइसा दे करके इतने बरे-बरे भव structure बनाते थे साथ ही साथ जब यह structure बन जाते थे अभी बना है structure खाड़ा हुआ है बहुत जाता decorated का काम नहीं हुआ है decoration का काम नहीं हुआ है अब कैसे हुआ decoration का काम इस भव इमारत के बनने के बाद जो devotees आते थे as a visitors इस temple को और अस्तूपा को देखने के लिए वो बहुत सारे gift लाते थे इस gift के द्वारा इस building को decorate किया जाता था एक बहुत सुंदर example दिया हुआ है जो भी मैंने आपको बात किया था सांची के अस्तूप का सांची कहां है यह भी मैंने बताया कहता है यह जो सांची का स्तूप बना उसका जो एक beautiful gateway बना यह मैं बात कर रहा हूँ इस gate का यह जो gate है ना यह gate यह पूरा gate है इस gate को बनाने के लिए कौन दिया था जो ivory workers थे जो हाथी के दांत से जो चीजों बनाते थे उसका जो association था उन्होंने बहुत बड़े पैमाने पे gift जो है यहाँ पे दान पे दिया था और उस दान या उसके gift से यह gate बना था तो यह याद रखिएगा बहुत ही important है यह economic history का पार्ट है आगे गर हम बात करें यह picture देख लीजिएगा यह sı One हो गया यह अंत आ यह जरूर यह कार्णे हो गया और यहां पे यह यह याद रखिएगा टाइम के फ्रेम में क्या development हुआ है, समय के साथ क्या-क्या development हुआ है, और space का मतलब कहां पे क्या-क्या development हुआ है, इस दो framework से अगर आप history को परहेंगे, तो आप history को पूरा visualize कर लेंगे, रटना और मगप करने का जरूत नहीं परेगा, आप history को देखना शुरू कर देंगे, history क तो enjoy करना शुरू कर देंगे, आगे अगर देखें तो हम बात करते हैं, among others who paid for decorations करता है, अभी जितना कोई हम बात किये थे, decorations के लिए paid करता था, उसके अलाबा कौन-कौन थे तो merchants, farmers, garland makers, मतलब फूल जो बनाने वाले थे, फूल के माला बनाने वाले, वो perfumers बनाने वाले और smiths और hundreds of men and women जो थे, वो ये सब gift देते थे, इनका जो pillars था, railings था, उन पे नाम खुदा हुआ है, कि ये ये इन्होंने दान दिया है, कहता है ये सारे अगर आप कभी घूमने के लिए जाएंगे ऐसे जगह पे, तो आप देखिएगा, नाम पढ़ने कोशिस कीजिएग यहाँ पे एक picture बना हुआ है, ये कहता है, ये नेशनल म्यूजियम जो निदेली में है, वहाँ पे ये रखा हुआ है, sculpture मतल मूर्ती, कहता है इस sculpture में क्या है, कि ये दो जो मूर्ती बनाने वाले हैं, इनका picture है, और ये पहार को, ये रॉक को, ये स्टोन को काट करके किस तर आस रहा है, इसका इसमें picture में दिख रहा है, यही बात इसमें कहा गया है, आगे देखे तो, कहता है, अब हम painting की बात करते हैं, painting very important, painting में भी हम अजन्ता में क्या हुआ है, वो बात करते हैं, अभी मैंने आपको अजन्ता मैप में पहले दिखा देता हूँ, ये अजन्ता है यह अजन्ता इस मेप में देख लेजिए यह अरंगाबाद आज महरास्टा में एक इंपॉर्टन डिस्टिक है और इसके ऊपर एलोडा है और यहां से मुंबई का जो डिस्टेंस है वो भी दिखा देता कि कमपरिटिव एस्टडी करें तो आपको बहुत अच्छी तरह से या और यह कई सेंचूरी तक मतलब कई सताद्यों तरह यह काम चलता रहा कहता है यहां पर जो कुछ भी बना उसमें जो और हिंदू इन तीनों धर्म के अवसेस मिले हुए इसको याद रखेगा तो कहता है कि यहां पर बुद्ध्स यहां पर जो यह जो केव्श बनाया गया है इसको डेकुरेट जो किया गया है वो पेंटिंग के दौरा किया गया है कहता है कि देखे यह केव्श तो बिलकुल दार्क था इसके अंदर तो अंधेरा ही अंधेरा था फिर पेंटिंग करना हो तो कैसे करना होगा तो कहता है आग जला करके उससे रौशनी परात किया गया मतलब टौर्श जला करके लाइट परात किया गया और फिर इस पेंटिंग को बनाया गया कहता है इस पेंटिंग का या जो रंग बना है, वो प्लांट सो और मिनरल से बना है, न कि केमिकल से बना है, यह याद रखेगा, लेकिन दुर्भाग की बात यह है किdepend बनाने वाले हैं, यह कोन हैं, यह अभी तक unknown है, इसके बारे यह पता नहीं चल पाया है, इसकी संभादा कम है क्रोंकि बनाने वाले समझे, पेसेंस समझे, मतलब एस्किल समझे, नौलेज समझे, कितना टीम वर्क में काम करते होंगे वो समझे, मतलब अद्भुत, अपने प्राचीन जो कल्चर है, अपना जो विरासत है, उस पे गर्व करना सीखिए, हिस्ट्री हमको यही सीखाता है, आप अपना पास्ट जो करके सवार करके रखिए, उसमें जब भी हो कि वैल्यू एडिशन करना है, तो उसमें वैल्यू एडिशन भी कीजिए, लेकिन भूलिये मत, क्योंकि आपको ही बहुत अच्छा पविश्ट बनाना है, तो यह तो पिक्चर मैंने आपको दिखा दिया, आगे गर बात करें तो कहता है, the world of books, किताबों का संसार, कहता है, some of the best non-epics जो है, यह इसी समय में लिखे गए, इपिक्स क्या होता है, कहता है, grand long compositions, बहुत बड़ा, लंबा compositions होता था, about, किसके बारे में, जो heroic main moment थे, जो बहाद ही बहादूर, पुरुस और महिला होते थे, उनके बारे में इ लिखा जाता था, इसी को इपिक्स कहा गया, अब हम बात करते हैं, तमिल इपिक का, तमिल इपिक में भी हम सिल्पा दी कारम की बात करते हैं, इसके writer कौन है, तो Elengo है, और यह जो लिखा गया है, आज से 1800 साल पहले लिखा गया, आज बहुत समझे, अपनी विरासर पे गर् है, कि एक मर्चेंट है वैपारी जिसका नाम कोबलम है, याद रिखे, यह सारे चीज याद रिखेगा, यह एकजाम में आ सकते हैं, यह जो कोबलम थे, यह रहते कहां थे, तो पुहार में, फिर मैं आपको पिक्चर मैप पे ले जलता हूँ, यह जो साइट्स है, यह पुह इनको प्यार हो गया एक नर्तकी से, और उसका नाम था माधवी, और जब प्यार हो गया अपने पत्नी से, अपने इस नर्तकी से, तो इन्होंने अपने पत्नी को जिनका नाम था कनगी, उनको नेगलेट करना सुरू कर दिया, यहाँ पे अभी हमारे पास तीन कारेक्टर हो यह एंड कंड़ी लेक्ट पुहार बाद में कोवलन और कंड़ी ये दोनों पुहार को छोर करके चले आये कहां तो मदुरई मदुरई कहां है इसको भी मैं आपको मैप में दिखाता हूँ यह मदुरई है और मदुरई उस समय पांड जो राजा था उनकी राजधानी था मतलब चोला छोर करके पांड आ गया चोला का जो पुर्ड था इंपुर्टेंट ट्रेट सेंटर पुहार वहां से मदुरई मतलब पांड की राजधानी में आ गया यहां का कहानी के लियर हो गया काता है यहां जब आया तो जो कोट ज्वेलर थे दरवार में जो ज्वेलर थे पांड राजा के उन्होंने एक आरोप लगा दिया जो की गलत आरोप था इस पे चोड़ी करने का और राजा ने इसी आरोफ में इस कोवलन को मौत की सजा सुना दिया और उसको मौत हो गया, उसको मतरह मार दिया गया कंणेगी जो उनकी वाईब थी अभी भी अपने पती से बहुत प्यार करती थी, वो दुख से और गुसे से भर गई इस जो अन्याय हुआ था इसके कारव बहुत दुखी हुई और बहुत ही गुस्य से भर गई और इस गुस्य में उन्होंने इस मदुरई जो सहर था उसको डिस्टॉय कर दी परबाद कर दी यही बात इस पूर्ड पराग्राफ में कहा गया है आगे बात करें तो हम देखते हैं कि जो सिल्पादी कारव है इसमें जो वही से ये लिया गया है कविता का अंस लिया गया है इसमें वही का रहा है कभी ने कहता है यह कंडगी है या इस कविता में अपनी बात को कहता है अपने दुख को बैक्त करती है अपने गुस्य को बैक्त करती है और अंध में कहती है कि क्या भगवान नहीं है भगवान नहीं है कहता है भगवान होगा भी कैसे जिस राज में राजा अपनी तलवार सी निर्दोस लोगों को मारता हो क्या वहां भगवान रह सकते हैं यही बात इस में इस बॉक्स में कहा गया है आगे अगर हम बात करें तो कहता है अनदर जो तमील इपिक है वह है मनी मेखलई मनी मेखलई यह राइटर कौन है तो यह सतनार है और इसका जो राइटिंग हुआ है आज से 1400 साल पहले हुआ है अब यह मनी मेखलई कौन है तो जो हमने इसे पहले वाले जो इपिक्स था सिल्पादिकारं उसमें एक तो थे वो कौन माधवन माधवन थे और दूसरा कौन थे एक थे कोबलन और दूसरा थे माधवी कोबलन और माधवी मत्तब कोबलन और माधवी की जो बेटी थी वही थी मनी मेखलई है ना तो कोबलन और माधवी की बेटी जो मनी मेखलई थी उन्हीं पे बेस्ट ये इपिक्स है कहता है कि ये जो इपिक्स है बहुत समय तक lost रहा बाद में इसको rediscover किया गया अब फिर इसको हम लोग जाने आगे अगर हम बात करें तो कहता है इसके साथ साथ दूसरे writers भी हुए हैं जिनमें most important रहा है कालिदास उन्होंने संस्कृत में लिखा है और उसका जो एक बहुत important writing है वो है मेगदूत मेगदूत क्या है तो ये poem है याद रिखेगा इससे पहले वाले chapter में हमने अभी ग्यान शकुंतलम जो की कालिदास की रचना है वह play है वह नाटक है अभी हम कालिदास की दूसी रचना की बात कर रहे है मेगदूत या एक कवीता है याद रिखेगा कई वाल सवाल पुछा गया है कवीता और play में confuse कर दिया है इसमें बहुत सारी बात कहा गया है इसकोई डीजिल हम नहीं जाएंगे आगे बढ़ते हैं recording and preserving old stories ये नया सर्वीरिंग शुरू हो गया कहता है जो हिंदू religious stories है वो तो बहुत पहले से चला आ रहा था इस समय में उसको क्या हुआ write down किया गया और जो write down किया गया उसका नाम दिया गया पुरान पुराना क्या होता है पुराना का मतलब ही old होता है इसमें बहुत सारे stories content है और ये stories क्या है about God and Goddesses कैसे जैसे विश्णू के बारे में सिव के बारे में दुरगा और परवती के बारे में है they also content details में यह भी इसमें बताया गया है कि कैसे इन देवताओं का पूजा करना है पुराना का चर्चा भी इस पुरान में है ठीक है कहता है जो पुरान लिखा गया है इसको बहुत ही simple Sanskrit में लिखा गया है और यह पद्ध में लिखा गया words का मतलब होता है पद्ध याद रखिएगा और इसको सुनने के लिए सब को allow किया गया है है everybody able to listen this heard, इसको सुन सकता है जो महलाएं हैं और जो सुद्रास हैं उनको भी allow किया गया जबकि जब हम वेदा की बात करते हैं तो वेदा महलाओं और सुद्रों के लिए मना किया गया था उनके लिए ये allow नहीं था लेकिन जो पुरान है वो सब के लिए एलाव था, महलाएं और सुद्र वो ही इसको सुन सकती थी काता है जो टेंपल के जो पुरोहिद होते थे वो इसका पाठ करते थे और लोग चारो बगल इकठा हो करके इनको सुनते थे यही बात कहा गिया है इस परागराप में अब बात करते हैं महाभारत और रामाइन की तो यह महाभारत और रामाइन है जब हम महाभारत की बात करते हैं तो इसमें युद्ध की बात करते हैं इसमें दो भाईयों के बीच में जो कजन ब्रदर से उनक में युद्ध हुआ है एक तरफ है कौरवास और दूसरा तरफ है पांडवास यूतिका जो कारण था वो था राज गद्धी पे कंट्रोल करना हस्तिनापू जो उसकी राजधानी थी वहाँ पे और जो कुरूज मतलब यह जो राज था उस पे कंट्रोल करना था कहता है इसमें तो बहुत सारे ओल्ड स्टोरी थे ही इसको रिटेन डाउन किया गिया वास्ता में पंद्रो सो साल पले साथे साथ यहां पर यह भी करता है कि चाहे वो पुरानास वो चाहे महाभारता हो इन दोनों के जो राइटर है वो व्यास जी ही है याद रहेगा महाभारत और पुरान के जो राइटर है वो व्यास जी ही है साथे सब महाभारत का ये पार्ट है गीता ये भी इसी समय में इसको include किया गया लिखा गया है ठीक है आगे अगर हम बात करें तो कहता है अब रामाईन की बात करते हैं तो रामाईन वास्ता में जो भगवान राम है उन पे बेश्ट है भगवान राम कोशल जो देश था उनक पत्ली को अपरन कर लिया, फिर उन्होंने इजुद लड़ा और अपनी पत्ली को वापिस ले के आ गया, और फिर अयोध्या लोट के आ गया, अयोध्या क्या है, तो कहता है जो कोसल देश था उनकी राजधानी थी, कहता है, जो महाभारत है, उसी तरह से इसमें भी रामायन में भी बहुत सारे पूराने स्टोरीज को इस महाभारत में संक्रित किया गया, और रामायन की जब बात करें, तो रामायन जो संस्कृत में लिखा हुआ है, इसके जो राइटर है, वालमी की जी है, याद रखेगा, अभी जो चर्चा चल रहा है रामाईन की वो अवधी में लिखा हुआ है और उसके राइटर तुलसी दास जी है, मतब अवधी में लिखा हुआ है रामाईन और इसके राइटर जो है ये तुलसी दास है, ये संस्कित में लिखा हुआ है रामाईन और इसके राइटर जो है व पोएम्स को कमपोश्ट करते थे, वो भी डांस करते थे, वो भी गाना गाते थे, वो भी प्ले को परफॉर्म करते थे, ऐसे जो समान लोगों के द्वारा किया जाता था, उनको प्रिजर्व किया गया, उनको सब को कलेट किया गया, उस स्टोरीज को, और वह था जातकास के र वहाँ पर आप देखते हैं बहुत सारे stories जो sculptures जो है जो पत्थर पे उकारा गया है जो मूर्ती वह वास्ता में यही जातकास से मतलस्ट जो subject है जो theme है penting का या उस पत्थर पे उगरे हुए मूर्ती का वो जातकास का जो एस्टोरी है इसी को वहाँ पे उकेरा गया है चाहे पेंटिंग के फॉर्म में हो या स्कल्प्चर के फॉर्म में हो यह पिक्चर आप देख रहे हैं पंचतंतरा का है आगे अगर हम बात करें तो एक स्टोरी है, इस स्टोरी में एक बॉक्स में स्टोरी दिया हुआ है इसमें सिंपल ये बोलता है कि पहार मतलब हिमालियास में एक मंकी कींग थे वो असी हजार फॉलोवर्स के साथ इस हिमालिया में रहते थे वहाँ पे बहुत ही सुन्दर आम का पेर था और वो बहुत ही स्वादिस्ट आम देता था जो बंदर थे वो उस आम को खा करके बहुत ही मजे लेते थे एक बार उस पेर का एक आम गिर करके गंगा में बहते बहते बनारस अला गया ठीक उसी समय में जिस समय वो गंगा में बनारस में आम पहुंचा था वहाँ के राजा वहाँ पर अस्लाम कर ले थे राजा के हाथ में वो आम आया उन्होंने खाया चक्खा बहुत ही स्वादिश था तो उन्होंने अपने जो गार्डनर है उसको बोलो के खोजो कि यह आम का पेर कहा है खोजते खोजते वो लोग हिमालियास पहुँच गया हिमालिया जब पहुँचे तो उस पेर को भी खोज लिया और खुब दम भर खाया मजे लिए रात में देखा रात में रात में क्या हुआ? रात में देखा कि वो बंदर भी जो है उसको खा रहा है तो ये राजा बहुत ही दुखी हुआ, बहुत ही कुरोधित हुआ और बोला कि इन सारे बंदर को मार दो जब बंदर राजा को ये बात पता चला तो उन्होंने एक तरीका निकाला उन्होंने बहुत सारे पेर की डालियों को तोरा उसका बंदल बनाया और उसको ब्रीज बना करके नदी में क्रॉस करने का कोसिस किया और वो सारे अपने बंदर को क्रॉस करवा दिया इस प्रॉसिस में वो जो बंदर राजा था वो उसको देख रहा था और वो ये सारे चीज़ को देख करके उसको बहुत ही दुख हुआ और बाद में उस बंदर राजा को बचाने का उन्होंने बहुत ही कोशिस किया लेकिन वो बच नहीं पाया उनकी मिर्ती हो गई इसी चीज़ को देख करके कि वो राजा जो बनारस से आया था बहुत ही दुखी हुआ बहुत ही उसको रिस्पेक्ट भी मिला उस बंदर राजा को यही बात आप भरहूत एक जगह है सेंटरल इंडिया में वहां पे जो एसकल्प्चर्स मिला है उसमें इन ही सारे चीजों को उकेरा गया है मतलब यह जो बंदर राजा की कहानी है इससकल्प्चर्स में बहुत ही अच्छी तरह से उकेर करके बताया गया इसको देखिए और आप भी अनुमान लगाई कि यहां पे क्या-क्या घटनाए हो रही है ठीक है आगे अगर हम बात करें तो करता है राइटिंग बुक्स ओन राइटर है उनकी बात करते हैं यह मैथमेटिसियन है एस्ट्रोनॉमर है इन्होंने संस्कृत में एक बुक लिखा जिसका नाम था आरे भटियम इन्होंने क्या-क्या बताया कि दिन और रात की घटनाई होती है वास्ता में पिर्थिवी के रोटेशन के कारण होता है पहला चीज़ दिये साथ ही साथ उस समय में और वे विद्वान हुए जैसे वराहमीर हुए ब्रहम गुप्त हुए भासकराचार हुए यह तीनों बहुत ग्रेट मैथमेटिसियन्स थे और एस्ट्रोनॉमर्स थे उस समय के यह पिक्चर देख रहे है यह आर्वट का है यह ब्रहम जीरो के लिए जीरो का एक सिंबल यह आप देख रहे हैं यह संकेट है जीरो का इसका इस समय में इन्वेंशन किया गया कहता है बाद में यही भारत से अरव गया अरव से यूरोप गया अगर हम रोमन इंपायर की बात करें तो उनका जो सिस्टम था कॉंटिंग का उसमें जीरो नहीं था याद रखिएगा अगर हम आयरुवेदा की बात करें तो कहता है कि भारत में वेल लौन था यह सिस्टम तू फेमस जो आयरुवेदा प्रैक्टिसनर्स थे उनकी बात कहा गया है एक तो चरक है जिनका की फर्स्ट और सेंचूरी में पिरियड है दूसरा सु उन्होंने सुसरूत समीता लिखा यह सरजिकल जो सरजी सरजरी होता है उस पे बेस्ट यह बहुत ही सुंदर आयरुवेदा का बुक है आगे हम बात करें तो कहता है यह जो हमारा सबहेडिंग है इसमें वास्ता में जो पेपर है जो कागज है इनका जो इन्वेंशन है इसक चो कि यह जो है उसकी बाद कर लेते हैं शिलक आज सी 5000 साल पहले में चाइन्वेंशन होँ. तो 1900 साल पहले और 5000 साल पहले इन्वेंशन पहले इसी अन्वेंशन है आप काता है यह टेक्निक जो है बहुत समय तक चायना में गुपत रहा बाद में ये Korea पहुँचा, Korea से Japan पहुचा, बाद में फिर आगे चलकर के यही टेकनिक जो है धिरे-धिरे बगदाद पहुचा, बगदाद से Europe, Africa and other parts of Asia पहुचा, यही कहानी इस पूरे परग्राप में कहा गया है कुछ date line देख लेते हैं कि beginning of अस्तूपा building तो 2300 साल पहले अस्तूपा बनाने का सुरवात हुआ, अमरावती के जो हम बात कर रहे थे, अमरावती अस्तूपा 2000 साल पहले की बात है, काली दास का पिरियर आँ से 1600 साल पहले है, जो iron pillar की बात किया, जो temple जो भीतरगाओं है उसकी बात किया, तो उनका जो time period है आज से 1400 साल पहले है, फ्रेंट इस तरह से हमने सारे चीज़ को देखा, फिर से अगर हम कहें, तो हमने ये अस्तूपा के बारे में जाना, keyword में, फिर हम temple के बारे में जाना, painting, epic, story, पुराना, और फिर science में जो हम देखा, zero के बारे में, और फि सिखर क्या है, ये कहता है, सिखर क्या है, place in the temples where, ये सिखर क्या है, तो ये टावर है, और जो मंडपा है, ये एसंबल जो लोग होते थे, मंदीर में वो है, गर्वगरी क्या है, ये डाइटी है, मतलब जो बहुत ही, place where images of the deity are installed है, और प्रदक्षना पात क्या होता है, circular path होत सिखर करता है, stories about gods and goddesses are founded, पुरान में बात करता है, तो हमसे इसका पुरान होगा, dash is recognized as the author of the Sanskrit Ramayana Kondh, महर सी वालमे की जी है, और dash and dash, ये होगा, सिल्पाधिकारम, और money maker are the two ultimil epics, ये कोश्म हो गया, बहुत ही आसान है, इस तरह से हमने iron pillar की बात किया, building in bricks and stone की बात किया, how are us to pass and tempers built, ये भी देख लिया, painting, अजन्ता के बारे में देखा, world of books, चार-चार epics के बारे में देखा, science के शेत में जो development हो देखा, recording and preserving all the stories, जो जातकास, कहानी और पंचंत की बात किया, stories told by ordinary people, मत जातका का, इसमें भी चर्चा है, और writing about the book, ना science के field में जो book लिखा गया है, वो देखा, elsewhere में जो paper का आविसकार invention हुआ है, वो देखा, friends, इस तरह से हमने इस chapter को बहुत है, अच्छी तरह से देखा, सारी चीज़, chapter का नाम ही है, building, painting and books, very important